नमस्कार दोस्तों, Rajan Monitor के बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटेड एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस video में आपको बताएंगे Facebook का history आप कैसे डिलीट कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। Facebook में आप जितना भी video वॉच किए रहिएगा, अदर हिस्ट्री रहेगा, सो इसको आप डिलीट कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो video को वॉच कर लेते हैं, लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि हिस्ट्री को डिलीट कैसे करें। सो इस video को देखने के बाद आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। सो हेलो गाइज, मेरा नाम है राजन, आप देख रहे हैं Rajan Monitor चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले आप लोग से प्लीज़ रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ इसी तरह के इम्पोर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड वीडियोज लाते रहता हूं। सो, आपको मैं बता दूं कि Facebook का watch history आप सिंपली दो तरीका से डिलीट कर सकते हैं, एक Facebook ऐप के जरिए और गूगल पे सर्च करके। तो सिंपली यहाँ पे हम आपको दोनों तरीका बताएंगे। तो फर्स्ट तरीका हम सिंपली आपको ऐप को ओपन करके दिखा देते हैं। ऐप को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पे साइड में आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का मिल जाएगा और सिंपली यहाँ पे साइड में सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर इस सेटिंग पे आपको क्लिक करना होगा। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद फिर एक नया पेज देखने को मिल जाएगा और नीचे में सिंपली यहाँ पे लिखा मिल जाएगा आपको एक्टिविटी लोगो। सिंपली इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं एक नया पेज देखने को मिल जाएगा और सिंपली ऊपर में आपको फिल्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फिल्टर पे क्लिक कीजिएगा सिंपली इस कैटेगरी पे आपको सेलेक्ट करना है। कैटेगरी पे सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह का मिल जाएगा। सिंपली इसको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे नीचे में लिखा है लॉगिन कंटेंट एंड इतना एक्टिविटी। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इसको स्क्रॉल अप करना है। स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा video history देखने को मिल जाएगा, हिडन फॉर टाइमलाइन देखने को मिल जाएगा, एक्टिविटी सेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम सिंपली आपको video watch history delete करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे सिंपली का video you are watch simply इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा watch history video देखने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पे इस थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा आपको। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट का सिंबल मिल जाएगा। सिंपली इस डिलीट पे जैसे ही क्लिक करते हैं ये video डिलीट हो गया। सिंपली जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। आप इस तरह से ऐप के जरिए मैं आपको बता दूं कि ऐप में आप एक बार में एक हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं।